नमस्कार सभी साथियों को स्वागत करता हूं सभी का इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम इस्टर डेविद पीएल लोगता साथियों रीट पातता परिक्सा 2022 लेवल 2 एवं लेवल 1 के लिए जो पातता परिक्सा है उसके लिए मैं यहाँ पर हिंदी व्याकरण और सिक्सन विदियो का पेपर नंबर 44 आज आपके लिए लेकर आया हूँ और उसके बाद में जो थर्ड ग्रेट की मुख्य परिक्षया होगी दोनों लेवल की उसके लिए भी ये टेस्ट सिरीज वेहद ही उप्योगी है साथी सेकंड ग्रेट फर्ष्ट ग्रेट के लिए भी काभी ज़्याद उप्योगी है 35 अतिमयत पुन प्रेश्ट ने हिंदी व्याकरण और सिक्सन विदियो के हम इस टेश्ट में अटेंड करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को पहला प्रश्ट देखेंगे साथी हो आपके प्रश्ट प्रश्ट संख्या 1 द्रश्य स्रव्य सामगरी नहीं है शाया चित्री दूर दर्शन चल्चित्री और नाटक तो देखो जो द्रश्य स्रव्य नहीं है द्रश्य सरव्य का मतलब जिसमें दिखाई भी देता है और जिसमें सुनाई भी देता है वो कहलाती है द्रश्य सरव्य सात्यों यहाँ पर दूर दर्शन दर्श्य सरव्य है नाटक दर्श्य सरव्य है चल चित्र दर्श्य सरव्य है लेकिन 6 चित्र का मतलब फोटो से लिया जाता है और फोटो सिर्फ और सिर्फ दर्श्य है ने की सरव्य है अता है विकल्प नंबर जो एक है आपके प्रश्ण सं संख्या एक का सही उत्तर होगा चैने द्रश्य स्रवी नहीं है सिर्फ द्रश्य है चले नेक्स प्रश्ण नमबर दो पे आते हैं तो आपके दूसरा प्रश्ण देखेंगे प्रश्ण नमबर दो क्या पूँच रहा है आपसे साथियों मौकी कवियक्ति कोशल का विकास करने का सशक्त माध्यम है विद्याले पत्रिका नाटक वाद विवाद और क्यूज कारेकरम साथियों मौकी कवियक्ति कोशल का विकास करना है तो उसका सशक्त माध्यम यहाँ पर क्या रहेगा साथियों प्रश्ण संख्याद 2 में स सातियों आप मोकी का विव्यक्ति कोशल का विकास कर सकते हैं, क्योंकि वाद विवाद मोकी कर रूप से किया जाएगा, तो थर्ड विकल्प आपके प्रिश्ण संक्याद 2 में सही है, नेक्ट प्रिश्ण नमबर 3 पे आते हैं, तीसरा प्रिश्ण है आपके, बाशा दक्षता का प्रारंबिक कोशल है, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, तो जो बाशा दक्षता होती है, इसका प्रारंबिक कोशल, अच्छा बाशा दक्षता के कितने कोशल होते हैं, चार होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, तो साथियों अंतिम कोशल तो लिखना है जबकि प्रारंबिक प्रतम कोशल सुनना है तो प्रश्ण संख्यात 3 में आपके जो प्रतम विकल्प है यही आपका सही आंसर होगा साथियों चले एक्ष्प्रेश नंबर 4 पे आते हैं तो चोता प्रश्ण देखेंगे भाषा सिक्सक का विशेस अनिवार्य गुण है विशे का विस्तृत ग्यान बाल मनविग्यान का ग्यान सिक्सन विदियो का ग्यान और शुदूच्चारन तो देखो सिक्सक भाषा का है ठीक है किसक लेंग्वेज का टीचर है तो उसका विशेश अनिवारे गुण यहां पर पूचा जा रहा है साथियों विशे का विस्तृत ग्यान बाल मनविग्यान का ग्यान और सिक्सन विदियो का ग्यान तीनों ही चीजे भाषा ही नहीं सबी सिक्षकों के लिए अनिवारे होती है लेकि प्रिश्ट नमबर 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 प्रिश्ट नम प्रिक्षन की संख्या कितनी हुई साथियों चार हुई विकल्प नंबर आपका 4 सई है प्रिशन संख्या कौन सा है ये 5 विकल्प प्रिशन में प्रिक्षा, हाथ, मामा और जमाई तो देखो तस्वम तदबव के बारे में वापिस में बता रहा हूँ कि कमेंट आया था कि सर रीट से तो तस्वम तदबव को हटा दिया गए था बट रीट के बाद में जो मेन एक्जाम आपका होगा साथि उसमें आपके तस्वम है मामा तदबव है लेकिन परिक्षा शब्द केसा है तस्वम है साथियों विकल्प नमबर आपका जो एक है प्रशनलिंग शब्द का चैयन कीजिए विनम रिशील चांवल पीपल और सुबे चार विकल्प है जिसमें तीन तो पूरलिंग है और एक इस्दिंग है उसी इस्तिलिंग शब्द का आपको प्रिशन संख्या साथ में चुनाओ करना है साथियों चावल अच्छा होता है या अच्छी होती है अच्छा होता है मतलब ये क्या है यहाँ पर पूर्लिंग है पीपल अच्छा होता है या अच्छी होती है अच्छा होता है पीपल मतलब ये भी क्या है पूर्लिंग विनमर शील अच्छा होता है या अच्छी होती है अच्छा होता है तो ये भी पूर्लिंग मतलब सुबह शब्द क्या है यहांपर आँक शब्द का आपको बहुँँशन बताना है कि इसका बहुँँशन क्या होगा तो देखो आँख नेतरी शब्दा लागे नेतरी शब्दा लागे आँख शब्दा लागे आँख शब्द का जो बवचर है वो रहेगा आँखें ना की आँखों अखियां अखियां गलते विकल्प नमबर आपका दो ही सई है, सात्यों प्रश्ण संक्या आट में, नेक्श प्रश्ण संक्या नो की ओर बढ़ते हैं चलिए ये नोवा प्रश्ण देखेंगे, तो आपके ये नोवा प्रश्ण क्या है किस वाक्य में किरिया आसन भूतकाल में हुई है शाम गाना सुन चुका था मा खाना बना रही थी मनोज घर पहुँच गया होगा और राधा के कपड़े सिल गए है तो देखो आसन भूतकाल मतलब किरिया पूर्ण तो हो चुकी है लेकिन जो किरिया है वो अभी अभी पूर्ण हुई है वहाँ पर होता है आसन भूतकाल तो पहला विकल्ब क्या बना रही थी बना रही थी मतलब पहले की बात है अभी भी बना रही है या पूरा हो चुका है इसका पता नहीं है तो पिर यह अपूर्ण भूतकाल का उधारन है मनोज घर पहुँच गया होगा संभावना बताए जा रही है तो ये भी आपका अंसर नहीं है अर्थार्थ राधा के कपड़े सिल गए है सिल गए है मतलब कारे पुरा हो चुका है और गए है तो अगर ऐसा शब्दा आए है तो शात्यों वहाँ वहाँ आसन भूत काल का उधारण है जो निकटता का बूत कराता है तो विकल्प नमबर आपका जो चार है नोवे प्रिश्ण का सही उत्तर होगा कौन सा विकल्प चोता विकल्प साथियों नेक्स प्रिश्ण नमर दस पे आते हैं तो आपके दसवा प्रिश्ण निम्न वाक्यों में से कौन सा जाती वाचक संग्या नहीं है विबिक्षनों से साउधान रहो गांदी जी ने भारत सोतंत्र कराया हम सभी को बुराईयों से बचना चाहिए दूरियों दूरियों से अपना पन कम नहीं होता तो देखो जाती वाचक संग्या जिसमें नहीं आपको लग रही है उसका चैन विबिक्षन ने जिस परकार से किस के पास गया था विबिक्षन साथियों अपने भाई को छोड़का शिराम के पास गया था तो घर का भेदी लंका ढाय उस परकार ये चीजे विबिक्षन के परति की जाती है अता ये जाती वाचक है बुराईयों बुराईयों बुराईय जातिवाचक है साथियो लेकिन गांदी जी शब्द एक वचन है अते ये क्या रहेगा जातिवाचक संग्या में नहीं आएगा तो दूसरा विकलप आपके प्रिश्ण संख्या 10 का सही उत्तर होगा ग्यारा की और चलिए ग्यारवे प्रिश्ण की और बढ़ते हैं आपके प्रिश्ण मबर 11 है प्रेनार तक कर्या का उधारन है राम चंद्र महेंस से पत्र लिकाता है रामू की अपना काम करने दो इसा था वाग्य है मौहन ने पुस्तक पड़ी और आप चाहि लिजीए देख करता स्वेम कारीने करके किसी दूसरे से कारी करवाता है तो उसको कहते है प्रिरिनार्तक किरिया यहाँ पर जो पहला विकल्प है रामचंद्र महेश से पत्र लिखवाता है यहाँ पर रामचंद्र महेश से लिखवा रहा है खुद कारीने कर रहा है दूसरे से करवा रहा है अरतारत ये किसका उधारान है, प्रिरिनार्तक किरिया का, तो विकल्प एक आपके 11 प्रिश्ट में सही है, नेक्स्ट प्रिश्ट नमबर 12, निम्न में से निपात का चैन कीजिए, भी, वह, जहां, और कोई, तो देखो, निपात, निपात का मतलब बल देने से लिया जाता है साथियों, जैसे एक शब्द है कि मैं चलूँगा, क्या शब्द है, मैं चलूँगा, अब यहां पर एक शब्द, एक हुआ क्यो रहा है, मैं भी चलूँगा, तो यह जो भी शब्द है कि मैं चलूँगा और मैं भी चलूँगा, तो यह भी शब्द किसका बहुत करा रहा है बल देने का मतलब इसको ही क्या कहेंगे फिर हम यहाँ पर निपात कहेंगे तो बारवे प्रिश्ण में आपके पर्थम विकल्प बिल्कुल सही है सात्यू यह जो भी शब्द है यह निपात का उधारान है नेक्स प्रिश्ण नमबर 13 के ओर बढ़ेंगे तो आपके तेरवा प्रिश्ण नीरस का संदी विच्चेद क्या होगा नी है प्लस रस नी प्लस रस छोटी नी प्लस रस और निर प्लस रस तो बताओ नीरस जो शब्द है इसका संदी विच्चेद क्या होगा सात्यो प्रिश्ण संक्या 13 में सही आंसर आपको बताना है तो देखो तेरवे प्रिष्ण का जो सही उत्तर है वो रहेगा आपके विकल्प नमबर एक नीरस शब्द का नी हे प्लस रस इसका संदीव चेद होगा साथियों विसर घाटने पर छोटी यी बड़ी में बदल जाती है और यहां पर विकल्प एक ही सही रहेगा तेरवे प्रिष्ण में नी ही प्लस रस नीरस शब्द का संदीव चेद होगा नेक्स आगे बढ़ेंगे साथियों प्रिष्ण संक्या 14 की ओर तो आपके 14 प्रिष्ण देख लेते हैं प्रिष्ण नमबर 14 है किस करमांक में समास का सही विग्रे हुआ है हवन सामगरी हवन की सामगरी ग्रह प्रिवेश ग्रह में प्रिवेश रण वीर रण का वीर सभा पंडित सभा का पंडित तो बताओ प्रिश्ट नमबर 14 में कौन सा विकल्ब सही है यहाँ पर जिसका समास विग्रे सही सही हो रखा है उसका आपको चुनाव करना है तो हवन सामगरी हवन की सामगरी नहीं होती है बलकि हवन के लिए सामगरी क्या कहलाती है हवन सामगरी करता ने कर्म को करण से संपरदान के लि तो यह गलन दे रखा है, सभा में पंडित होता है, रण में वीर होता है, लेकिन ग्रहे प्रवेश, ग्रहे में प्रवेश बिलकुँ शुद्र दे रखा है, साथ यो दूसरा विकल्प, ग्रहे प्रवेश का समास विग्रहे में प्रवेश ही होता है, तो सेकड विकल्प आपक या तो उपसर्ग आगे लगे होते हैं या उसमें अववे जुड़ा होता है या शब्दों की पुल्रावर्ती होती है वहाँ पर क्या होता है सात्यों अववे भाव समास होता है तो बेशक उपसर्ग है आज जीवन उपसर्ग है बैखुबी उपसर्ग है आशातीत तो सात्य आशा से आतित यहां यहां पर यह बहु ब्री समास का नहीं बलकि यह तत्त पुरुष समास का उदारण है आशा तीच शब्द तो यह अविभाव समास का उदारण नहीं है तो तीसरा विकल्प आपके प्रिश्ट नमबर 15 का सही आंसर होगा साथियों चले आगे बढ़ेंग जिसमें आउपसर्ग नहीं लगा हुआ है तो चले देख लेते हैं विकल्पो को आपलस गमन से आगमन शब्द बना है इसमें आउपसर्ग है आपलस चरण से आचरण शब्द बना है इसमें भी आउपसर्ग है तो पहला या चोता दोनों में से एक रहेगा आपके नमबर 17 की और बढ़ते हैं चलिए 17 प्रिश्ण देख लेंगे आपके प्रिश्ण तो फिर पतन जतन या पुरातन राइट आंसर है पुरातन पुरा प्लस तन से पुरातन शब्द बना है और पुरा इसमें मूल शब्दे और तन इसमें प्रत्य लगा हुआ है तो विकल्प नमबर आपका जो चार है प्रिश्ण संक्या 17 का सही उत्तर होगा चलिए नेक्ष प विलॉम यूग में है आद्र का शुष्क आशृत का अनाशृत विगत का आगामी और आचार का अनाचार alors तो वताये प्रिश्ण का अनाश्रित नहीं होता है आश्रित का निराश्रित होता है क्या होता है आश्रित का विलोम निराश्रित होता है तो विकल्प दो आपके प्रिश्ण संख्या 18 का सही उत्तर होगा साथियों यह विलोम व्यूग में क्या है ऐसंगत मतलब गलत है बेमेल है नेक्स प्रिश्ण दमन करना कटिन हो दूर दमनी है इंद्रियों को वश में ने रखने वाला सयमी तो बताओ प्रश्ण नमबर 19 में कौन सा विकल्प आपको यहां पर गलत लग रहा है कौन सा जोड़ा गलत लग रहा है साथ यूँ उसको ही देखना है आपको तो देखो जिसको आप भेद नही सकते है उसको अभेद्र कहेंगे दूर की वास सोतने वाला दूरदर्शी होता है जिसका दमन करना कटिन हो उसे दूर दमने कहते हैं लेकिन इंद्रियों को वश में ने रखने वाला सहेमी तो विकल्प नमबर जो चार है यह जोड़ा क्या है साथ कियों गलत है प्रश्ण निम्र में से मिश्रित वाक के कौन सा है इस वर्षित देश में गेहों का उत्पदन अधिक हुआ है जो व्यक्ति यहां आया था उसे पुलिस ने पकड़ लिया जो व्यक्ति यहां था उसे पुलिस ने पकड़ लिया तो जो से वाक्याराम हो रहे बिलकुल ये ऻाइल पर देहाएं यह फाइल प्रबंदध तक पहुंचाओ यह आधार पर वाक्षय क्या है मतलब अर्त के आधार पर अर्थ के आदार पर यां अर्थ शब्द टाइपिंग मिश्टेक की वज़े से चूटा हुआ है इच्छा वाचक प्रिष्ण वाचक संकेत वाचक और आग्या वाचक तो देखो यह फाइल प्रभंदक तक पहुंचाओ तो प्रिष्ण तो नहीं किया जा रहा है इसमें नहीं साथ्यों इसमें इच्छा जताई जारे क्योंकि इच्छा में तो आशिरवात कामना का बोध होता है संकेत वाचक भी नहीं है बलकि यहां आग्या दी जा रहा है यह साथ्यों तो यह वाचक किसका है आग्या वाचक वाचक के है अर्थ के आदार पर वर्गी करन करे वाच् प्रेश्टन संक्याबाइस का सही उत्तर बताओ भई यहाँ पर साप चछुंदर की गती होना यह जो मुहावरा है इसका सही आंसर क्या है बहुत ही कटिन कारे करना जी नहीं गलत है जान लेने के लिए उतारो होना बिल्कुल गलत है बहुत दीमी गती होना या दूइधा में पढ़ना दोनों में सापका एक आंसर होगा तो इसका जो सही उत्तर है वो रहेगा दूइधा में पढ़ना साप चछुंदर की गती होना मतलब दूइधा में पढ़ना की क्या करूं तो विकल्प एक आपके प्रश्ण बाइस का सही उत्तर है नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथ यो प्रिश्ण संख्यां 23 की ओर चलिए 23 वा प्रिश्ण देख लेते हैं आपके प्रिश्ण संख्यां 23 सदा समान रहना लोकोक्ति है धाक के तीन पात ने उधो का लेना ने माधो का देना सावन हरे ने भादो सुके और बराबर कारे करना तो देखो एक लोकोक्ति है जि हां पर क्या रहेगा यह साथियों प्रिश्टन संक्या थे इसमें देको तेसमय प्रिस्ट में तीसरा को है। के तीन पात नहीं है इसका अंसर तो चलिए नेक्स टी प्रश्ण संक्या चोईस की और बढ़ते हैं तेस्वे में थर्ड आंसर रहेगा आपके प्रश्ण नमबर चोईस है आस्ता श्रद्धा प्रेम सहर देता और सवेदा शीलता के गुण सिक्सन के किस उद्देश के प्रद्धा एक प्रेम एक सहर देता एक सवेदन शीलता सात्यों इन में रचना कारे नहीं हो रहा है ना ही भाषय तत्तों का ग्यान दिया जा रहा है नहीं रसा सोधन किया जा रहा है बलकि ये चीजे हमारी सद्व रत्तियों अच्छी आदतों के विकास करने से संबंदी है तो सेकंड विकल्प आपके 24 में सही है नेक्ष्ट प्रश्ण नमबर 25 की और बढ़ते हैं सात्यों तो चलिए प्रश्ण नमबर 25 देखेंगे आपके 25 प्रश्ण रचना में शब्दों को प्रियुक्त किया जाता है सुव्यवस्तित रूप में अभिवेक्ति के रूप मे और अभिवेंजनात्मक रूप में 25 प्रश्ण में कौन सा विकल्प सही है जो हम रचना सिक्सन का कारे करते हैं सात्यों उसमें शब्दों को किसमें प्रियुक्त किया जाता है प्रश्ण संख्या 25 का सही आंसर बताईए तो 25 प्रश्ण में जो सही उत्तर है वो है अभिवे प्रश्ण की प्राचिन वे प्रमप्रागत विदी है निग्मन विदी आग्मन विदी भाशा संसर्ग विदी प्रयोग पढ़नाली साथियों व्याकरन सिक्सन पर आने के लिए हम आग्मन विदी का भी प्रयोग करते हैं निग्मन का भी करते हैं भाशा संसर्ग का भी करते हैं और प्रयोग का भी करते हैं अब यहाँ पर आपको प्राचीन वे प्रमप्रागत इन में से देखना है तो 26 वा प्रिश्ण आगमन निगमन प्राचीन विदियों में नहीं आता है साथ यो दोनों ही गलत है यह तो नहीं प्रियोक पढ़नाली प्राचीन में आती है बलकि जो भाशे संसर्ग विदि है जो भाशे संसर्ग प्रणाली है यह व्याकरन सिक्सन की प्राचीन वे प्रमप्रागत प्रणालियों के अंतरगत आती है तो यहाँ विकलप आपके तीन सही है प्रश्ण नमबर 26 में बढ़ेंगे प्रश्ण नमबर 27 की और तो लिखित कारे में संशुदन की आउशकता होती है चातरों की वरतनी सुधारने के लिए सिक्षक के सिक्सन कारे की जाच के लिए चात्रों का उच्चरन सुधारने के लिए और सभी तो देखो लिकित कारे मतलब जो चीजे बच्चे लिक रहे हैं उनमें जो आप संशुधन करते हो संशुधन की आवशक्ता क्यों होती है ताकि उच्चरन सुधारे बालकों का आप जी नहीं गलत है क्योंकि लिकित कारे में उच्चरन कहां हो रहा है सात्यों तो ये गलत है तो ये भी गलत है तीसरा चोता तो गलत है पहला या दूसरा सात्यों सिक्सन कारे की जाच के लिए नहीं बलकि चात्रों की वर्थनी सुधारने के लिए लिकित कारे में संशुदन की आवशत्ता होती है आपके प्रश्च नमबर 27 में प्रतम विकल्प सही रहेगा मैं 28 वा प्रिश्च देखेंगे तो चलिए 28 वे प्रिश्च की ओर बढ़ते हैं वार्शिक योजना प्रमुक रूप से उप्योगी है सिक्सक के लिए चात्रों के लिए अभिभावकों के लिए विध्याले के लिए तो अभिभावकों के लिए तो नहीं रहेगी ये उप्योगी तो ये तो गलत हो गए आपका अब आपके सामने तीन विकल्प है सिक्सक चात्रिया विद्याले तो सात्यों जो वार्षिक योजना होती है यह सिक्सक के लिए उपियोगी मानी जाती है क्योंकि सिक्सक ही वार्षिक योजना में यह तई करता है कि हमें वर्षिबर में बच्चों को किस प्रकार से कोर्स पढ़ाना है कौन कौन सी चीज़े करवानी है विकल्फ एक आपका प्रश्च नमबर 28 में सही है नेक्स प्रश्च नमबर 29 की ओर बढ़ते हैं तो चलिए 29 वा प्रश्च देख लेंगे आपके प्रश्च नमबर 29 भावो एम विचारों की कलात्मक अभिव्यक्ति होती है भावो एम विचारों की अपने जो भाव है अपने जो विचार है इसकी अभिव्यक्ति तो करो गया भाश्च के माद्यम से लेकिन कलात्मक अभिव्यक्ति की अगर हम बात करें तो ये गद्य या भाश्च नमबर 30 की ओर बढ़ेंगे तो आपके तीसवा प्रिश्ण है किस पद्दती में बालक सुयम अपना सुधार करता है अनुकरन पद्दती, जेकाटार पद्दती, प्रिश्णोत्तर पद्दती और कहानी पद्दती तो देखो सुयम सुधार विदी किसको कहा जाता है स्वयम संसोधन विदी किसको कहा जाता है साथियों आपका आंसर रहेगा जेकाटार्ट विदी को ही स्वयम सुधार विदी या स्वयम संसोधन विदी के नाम से जाना जाता है चूंकि जेकटार्ट विदी में चातरों के दोरा ही खुद की गलतियों को सुधारा जाता है खुद की गलतियों को सही किया जाता है अथा इसको स्वयम सुधार या स्वयम संसुधान विदी कहते हैं जेगटार्ट विदी का निर्वान जेगटार्ट के दोरह ही किया गया था साथियों अथे तीसवे प्रिश्ण में आपके दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रिश्ण संख्या 31 की ओर तो चलिए 31 वा प्रिश्ण देखेंगे प्रिश्ण नमबर 31 कौन सा वाचन किर्या में नहीं आता है आदर्श वाचन, अनुकरन वाचन, प्रस्तावना वाचन, मौन वाचन तो प्रिश्ण नमबर 31 का सही आंसर बताओ कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा देखो वाचन किर्या के अंतरगत हम आदर्श वाचन भी करते हैं अच्छा आदर्श वाचन कोन करता है अध्यापक करता है सात्यों फिर वाचन किर्या के अंतरगत अनुकरण वाचन भी किया जाता है अच्छा अनुकरन वाचन कोन करता है तो अनुकरन वाचन चात करते हैं मौन वाचन भी किया जाता है चातरों दोरा लेकिन प्रस्तावना वाचन जैसा कोई प्रकार वाचन किर्या के अंतरगत नहीं आता है तो 31 में आपके थर्ड विकल्प बिल्कुल सही है नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे सात्यों प्रशने संक्या 32 की ओर तो चलिए 32 वा प्रशने ओर श्रोता के मनो भाओं को सरवादिक प्रभावित करने वाली सहित्य की विधा है पद्दे सिक्सन नाटक सिक्सन कहानी सिक्सन गद्दे सिक्सन मनो भाओं श्रोता मतलब जो सुनने वाला है उसके मन के भावों को सबसे ज़्यादा जो साहितिकी विधा प्रभावित करती है उसका चैन कीजिए जी हाँ कहानी नाटक तो इसमें नहीं आएगी नहीं और दोनों चीज़े किसमा आती है गद्य में तो ये भी आपका अंसर नहीं रहेगा बलकि जो पद्दिस इक जातने तीस की और चलिए तेती सुवा प्रिशन देखेंगे पार्ट योधना बनाने की पीछे सिक्सक का उद्देश होता है चात्रों को व्यस्त रखना प्रभावी सिक्सन देना अनुशाशन बनाए रखना और इन में से कोई भी नहीं तो कोई नहीं वाला विकल्पा क्योंकि पार्ट योजना में वो निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए बहुत सारी चीजे करता है साथियों आता है दूसरा विकल्प आपके प्रशन संख्या 33 का सही उत्तर होगा अब बढ़ते हैं सेकंड लाश्ट मतलब 34 क्यूशन की और इसके बाद में अंतिम और 35 प्रशन देखेंगे कमेंड बोक्स में कमेंड करके जाएं कितने प्रशन सही हो रहे हैं हिंदी के टेस्टों के साथ में आपके साइकलोजी के आपके टीचिंग मेतड के आपके राजस्तान जीके की कलासे डिटेल कलासे राजस्तान जीके के टेस्ट सभी चीज के सोटेश्ट हैं तो ये इस YouTube चेनल पर पूनते निशुल के आप इसका फाइदा जरूर ले चलिए 34 प्रिशन देखेंगे रूप रेका सिक्सन पद्धती संबंदित है कहानी सिक्सन से नाटक सिक्सन से पद्ध्य सिक्सन से और रचना सिक्सन से तो देखो जो रूप रेका सिक्सन पद्धती है इसका संबंद कि सहे प्रिशन नमबर 34 का सही आंसर दीजिए और इसका संबंद साथियों रूप रेका स सिक्षन पतधिका संबंद रचना सिक्षन से होता है 14 विकलप 34 पृश्ण में सई है अब आज का अंतिम और 35 पृश्ण देख लेते हैं ग्रह कारे का सबसे बड़ा लाब है क्या लाब है जो बच्चों को हम होमवर्क देते हैं उसका सबसे बड़ा लाब क्या है कि छात्रों म आत्मे विश्वास आ जाता है क्या ये सबसे बड़ा लाब है विशे वस्तु को आत्मे साथ करना ये सबसे बड़ा लाब है या सुध्य क्यादत पर जाती है वो सबसे बड़ा लाब है तो जी हाँ बिल्कुल चात्रों में सुध्य क्यादत का और बाकिये साथ यो तो मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल बहुत अच्छे प्रश्णों के साथ लगातार तैयरी आपकी यहां पर करवाय जाएगी साथ यो निश्चित रूप से चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन ओन कर लेना तो मिलते हैं अगले वीडियो में बदो धन्यवा सभी का